दोस्तों, आज हम कम से कम सामग्री और बिना कोको पाउडर, बिना एसेंस बहुत ही डिलीशियस Molten lava cake बनाएँगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना moltenlava cake recipe. तो केक बनाने के लिए सबसे पहले हम टिन को रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर Oddy Ecobake cooking paper circles लिए हैं और इसका हम तवा पर यूज़ कर सकते हैं, माइक्रोवेव, अवन और एयर फ्रायर सभी में यूज़ कर सकते हैं और ये सभी साइज़ में मिलते हैं और ये इको फ्रेंडली है और रीयूजेबल है और ये ग्रीस प्रूफ है। तो ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहे तो आसानी से ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर छः इंच का सर्कल लिया है और इसे मैंने छः इंच के टिन में रख दिया है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर टिन को रेडी कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने ओरियो बिस्किट लिए हैं और छः इंच के केक टिन में केक बनाने के लिए हमें यहाँ पर ढाई पैकेट बिस्किट लेना होगा। तो दो पैकेट मैंने लिए हैं और बाकी का आधा पैकेट भी मैंने मिक्सी जार में डाल दिया था। तो इसे हमें इस तरह से बिल्कुल बारीक पीसना होगा और पीसे हुए बिस्किट को हम एक बोल में निकाल लेंगे और उसी के साथ हम दूध ऐड करेंगे। तो हमें यहाँ पर एक कप दूध का यूज़ करना होगा। अब बैटर को हम अच्छे से मिला लेंगे और केक को फ्लफ़ी बनाने के लिए हम यहाँ पर एक शेशे eno भी ऐड करेंगे। ऊपर थोड़ा सा दूध डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमारा केक बनाने के लिए बैटर रेडी है। तो हमने जो टिन रेडी किया था उसमें निकाल लेंगे और अच्छे से स्प्रेड करेंगे। तो यहाँ पर हमारा केक बेक होने के लिए रेडी है। तो इसे हम प्री हीटेड कढ़ाई में रख देंगे और पाँच मिनट तेज़ आंच और तीस मिनट मध्यम आंच पर बेक करेंगे और सबसे छोटे वाले बर्नर पर ही रखेंगे। तो टोटल हमें यहाँ पर पैंतीस मिनट के लिए बेक करना होगा और तब तक हम गनाश बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पर 200 ग्राम डार्क चॉकलेट ली है। उसी के साथ हम आधा कप जितना बिल्कुल गर्म दूध ऐड करेंगे। तो दूध अच्छा खासा गर्म होना चाहिए। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और अगर चॉकलेट इस तरह से मेल्ट ना हो तो आप इसे डबल बॉयलर मेथड से भी मेल्ट कर सकते हो। अब इस गनाश को हम बिल्कुल ठंडा होने देंगे और 35 मिनट के बाद हम केक को भी चेक कर लेंगे। तो स्टिक साफ निकली है, मतलब हमारा केक बेक हो गया है। अब गैस बंद कर देंगे और ढक्कन लगा देंगे और केक को पाँच मिनट कढ़ाई में ही रहने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम केक को बाहर निकाल लेंगे। देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारा केक बहुत ही अच्छा बना है। अब केक को हमें बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब तक ठंडा करना होगा और तब तक हम चॉकलेट को मेल्ट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर 100 ग्राम वाइट चॉकलेट और 100 ग्राम मिल्क चॉकलेट ली है। तो इसे हम डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट करेंगे। तो चॉकलेट को मेल्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस तीन से चार मिनट ही लगेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो गई है तो इसे हम रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब तक ठंडा कर लेंगे। और केक भी ठंडा हो गया है तो इसे हम टिन से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा केक बहुत ही अच्छा सा फूला फूला बना है। अब एक ग्लास की सहायता से हम बीच में से इस तरह से केक को कट कर लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर Molten Lava Cake बनाना है तो इस तरह से हम केक को कट कर लेंगे। और बीच वाला जो केक है इसे हम निकाल देंगे। और ये जो केक निकला है इसे हम फेंकेंगे नहीं, बाद में जो थोड़ा सा गनाश बचेगा तो उसी के साथ मिक्स करके आप केक बॉल्स भी बना सकते हो। तो कट करने के बाद हमारा केक कुछ इस तरह से दिखेगा। अब मैंने यहाँ पर एक थाली में स्टैंड रख दिया है, उसी के ऊपर हम जाली रख देंगे और उसी के ऊपर हम केक रख देंगे। अब हमने जो डार्क और मिल्क चॉकलेट को मेल्ट किया था तो वो भी बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो उसी के साथ हम दो टेबलस्पून जितना रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब पूरी केक को हम उसी से कवर करेंगे। तो दोस्तों, अभी तक आपने Dharmis Kitchen को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर दीजिएगा, ताकि ऐसी ही आसान सी रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो को LIKE, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जहाँ पर चॉकलेट नहीं लगी है, वहाँ पर हम चम्मच की सहायता से इस तरह से स्प्रेड करेंगे। तो पूरी केक को हम इस तरह से कवर कर लेंगे और एक से दो बार इसे टैप करेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है वो सब निकल जाए। अब दो से तीन मिनट हम इसे छलनी पर ही रहने देंगे और उसके बाद हम इसे केक बोर्ड पर ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब जो बीच में हमने जगह रखी थी, उसमें हमने जो गनाश बनाया था, उसी से पूरा ये भर देंगे। तो अगर आप चाहें तो पहले केक को फ्रीज़ में रखकर सेट कर सकते हो ताकि जो हमने मेल्टेड चॉकलेट इस पर स्प्रेड की है, वो अच्छे से सेट हो जाए। और फ्रीज़ में से निकालने के बाद भी आप इसमें गनाश ऐड कर सकते हो। अब थोड़ा सा गनाश मैंने पाइपिंग बैग में भी भर लिया था तो इस तरह से हम डिज़ाइन कर लेंगे। अब मेरे पास केक सजाने वाला एडिबल पेपर फॉइल है तो उसी से हम केक को गार्निश कर सकते हैं। और गार्निश आप अपनी इच्छा अनुसार भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारा बहुत ही आसान और झटपट बनने वाला केक रेडी है। तो सबसे आखिर में हम चोको चिप्स से इस तरह से गार्निश करेंगे। तो यहाँ पर हमारा केक रेडी है। देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारा केक बहुत ही अच्छा बना है। और सच में दोस्तों ये खाने में भी बहुत ही डिलीशियस बना है। तो इस केक को हम कट करके भी देख लेंगे। तो हमने जो गनाश ऐड किया था वो बिल्कुल लावा की तरह निकलेगा। तो बच्चों को भी ये केक बहुत ही पसंद आएगा। इस केक रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।